सबसे पहले तो आप लोगों को अपने बिल को देखना है। बिल में जो है आप लोगों के सर्विस प्रोवाइडर का नाम लिखा रहता है, मतलब आप लोगों को जो बिजली प्रोवाइड करता है ना, जो electricity प्रोवाइड करता है, उस कंपनी का नेम लिखा होता है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, स्क्रीन पर हमने अपना जो बिजली बिल है वो डाउनलोड करके रखा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी, ये हमारे कंपनी का नेम है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपके घर में जो भी पुराना बिजली बिल पड़ा होगा उसमें से आपको कंपनी का नेम देख लेना है कि कौन सी कंपनी आपको electricity प्रोवाइड करती है, बिजली प्रोवाइड करती है, ठीक है, बिजली आपके घर तक देती है यहाँ पे। और इसके अलावा आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे सबसे साइड में आप लोग देखना तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है आपका जो भी बिजली बिल प्रोवाइडर है उसका वेबसाइट। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे कोने में आप लोगों को देखने को मिलेगा या फिर यहीं पे बीच में देखने को मिलेगा। हमारे केस में यहाँ पे कोने में मिल रहा है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो W W dot M P E Z dot co dot in, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। इसी पर आप लोगों को जाना होगा, ठीक। तो अब दोस्तों हम उसी वेबसाइट को गूगल में इंटर कर देंगे। यहाँ पे देखा था हमने W W dot M M P E Z dot co dot in, ठीक है, ये था, ये वेबसाइट है, इसे हम सिंपली सर्च कर देंगे, ठीक है। सर्च करेंगे तो आप लोगों के सामने जो है ना सर्च रिजल्ट कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। देखिए अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, डायरेक्ट हम जो है इस वेबसाइट में आ गए हैं M P E Z dot co. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यही वेबसाइट है जो हमने देखा था अपने बिजली बिल में, ठीक है। यही, यही तरीका आप लोगों को भी अपनाना है, अपने बिजली बिल में देखना है, वेबसाइट को इंटर करना है गूगल में और सर्च करना है, तो आप लोगों के सामने भी इसी प्रकार से वेबसाइट आ जाएगा। अब वेबसाइट में आने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हो डायरेक्टली आप लोगों को थोड़ा सा जूम करना है, इस प्रकार से आप लोगों को देखने को मिलेगा पे योर बिल ऑनलाइन, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। इसके अलावा नो योर I V R S, यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए हैं। तो पे योर बिल ऑनलाइन में इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब आप लोगों के सामने जो है इंटरफेस कुछ इस प्रकार का ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे जो है इसके बाद आप लोगों से मांगा जा रहा है कंज्यूमर नंबर या कहें I V R S number. आप लोग यहाँ पे देख सकते हो प्लीज़ इंटर कंज्यूमर नंबर, ठीक है, कंज्यूमर नंबर मांगा जा रहा है, जिसे मध्य प्रदेश में जो है I V R S number के नाम से भी जाना जाता है। बिजली बिल में आप देखेंगे तो ये जो है ना I V R S number लिखा होता है और यहाँ पे बहुत सारे राज्यों का जो वेबसाइट होता है उसमें कंज्यूमर नंबर लिखा होता है, ठीक है। तो कंज्यूमर नंबर और I V R S number same होता है, आप लोगों को ओल्ड बिजली बिल में मिल जाएगा ये। मैं आप लोगों को फिर से बिजली बिल में ले जाके दिखा देता हूँ कहाँ पर ये आप लोगों को मिलेगा। अब देखिए दोस्तों हम फिर से बिजली बिल में आ गए हैं और बिजली बिल में आप लोगों को लेफ्ट साइड पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमारे केस में देख पा रहे होंगे आप कंज्यूमर नंबर, यहाँ पे आप देख सकते हो ये रहा कंज्यूमर नंबर, ठीक है। तो ये कंज्यूमर नंबर है और ये जो इसमें फर्स्ट लेटर जो है एन लगा हुआ है इसे आप लोगों को हटा देना है और बाकी जो डिजिट्स हैं, जो अंक हैं, वो आप लोगों को इंटर करना होगा जहाँ पे हमें इंटर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों हमने I V R S number enter कर दिया है। अब यहाँ पे I am not robot यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको सिंपली टिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे टिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे ग्रीन टिक लग जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ग्रीन टिक लग गया है। अब सिंपली हम क्लिक टू प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देंगे।
यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कंज्यूमर इंफॉर्मेशन आ चुका है, यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को आई वी आर एस नंबर मिल रहा है, यहाँ पे कंज्यूमर नेम मिल जाएगा, यहाँ पे एड्रेस मिल जाएगा, यहाँ पे किस मंथ का बिल है आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा, नंबर देखने को मिल जाएगा जो कि हाइडेड है। इसके अलावा किस मंथ का ये जो बिल है ये आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, कौन से डेट तक आप लोगों को ये जनरेटेड बिल जो है आप लोगों को जमा करना है ये भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। बिल अमाउंट हमारे केस में नहीं देखने को मिल रहा है बिकॉज हमने जो है ना बिल पेड कर दिया है, ठीक है। अगर आपने पे कर दिया है तो आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, अगर आपने पे नहीं किया है ना तो आप लोगों को यहाँ पे अमाउंट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से आप डायरेक्टली जो है ना अपने बिजली बिल को डाउनलोड कर सकते हो, डायरेक्ट बटन है यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली जो है बिजली बिल डाउनलोड कर सकते हो। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगेन डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए ऑटोमेटिक ये जो है डाउनलोड होकर ओपन हो गया, ठीक है। इस प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। अब देखिए हमारे केस में हमने जो है अपना बिजली बिल पे कर दिया है, तो यहाँ पे एडवांस पे अमाउंट यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, एडवांस पेमेंट अमाउंट। तो हम एडवांस में कोई भी पेमेंट नहीं करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ, ठीक है, यहाँ पे मैं इंटर कर देता हूँ एक सर्टेन अमाउंट, मान लीजिए हम यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे इंटर कर देते हैं। मोबाइल नंबर डालने की ज़रूरत नहीं है, ईमेल डालने की ज़रूरत नहीं है, आप अगर आप डालना चाहते हो डाल सकते हो। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को सिंपली यहाँ पे I am not robot इस पर आप क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक यहाँ पे टिक लग जाएगा। इसके बाद पेमेंट गेटवे आप लोगों को सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, पे थ्रू बिलडेस्क नीचे वाला जो ऑप्शन है इसी पर आप लोगों को टिक करना है, ठीक है। इसके बाद पे नाउ का जो बटन है यहाँ पे आप देख सकते हो, इसी पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए पेमेंट जो डेस्क है ये ओपन हो जाएगा, मतलब पेमेंट गेटवे, जिसमें आप लोग जो है net banking, credit card, QR, wallets, UPI के थ्रू आप जो है पेमेंट कर सकते हो। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोगों को जो है ना बिजली बिल को चेक करना था, डाउनलोड करना था और पेमेंट करना था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।